नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। सो, जैसा कि आपको मालूम होगा कि हम लोग आपके लिए आने वाले UPSC CSE prelims के लिए कई सारी वीडियोस पेश कर चुके हैं जो कि प्राइमरीली UPSC के क्रैश कोर्स की तरह साबित हो रही हैं, जिसमें कि हमने कई सारे करंट अफेयर्स को आपके लिए ऑलरेडी यहां पर कवर करवा दिया गया है, which includes international relations, which includes science and technology, which includes environment, which also includes economy, polity वगैरह वगैरह कई सारी चीजें आपके सामने पेश करवाई गई हैं। दोस्तों उसी पर्टिकुलर सीरीज में एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपके सामने पेश करने वाला हूं। पिछले एक साल में जो भी हमारे military के द्वारा करी गई एक्सरसाइजेज हैं उसको यहां पर कवर करवाया जाएगा और ये वाली जो कवरेज है ये बेसिकली होने वाली है एमसीक्यूज के फॉर्मेट में। देखिए यहां पर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं अप्रॉक्सीमेटली 11 से 12 एमसीक्यूज, लेकिन हर पर्टिकुलर एमसीक्यू के अंदर मैं कम से कम आपके साथ चार अलग-अलग military exercises को कवर करने वाला हूं। तो अंदाजा लगा लीजिए कि approximately 40 to 50 unique military exercises will be covered with you. So ये एक बहुत ही ज्यादा फैक्ट रिच वीडियो है जो कि आपके सामने हम लोग यहाँ पे पेश कर रहे हैं। इसको डेफिनेटली देखिएगा before you enter the examination hall. और ये वैसे तो लिखा हुआ है कि UPSC CSE prelims 2021 के लिए बनाई गई है, लेकिन दोस्तों ये प्राइमरीली केवल इसके लिए नहीं है। अगर आप लोग अगले साल के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तब भी ये वाली एक्सरसाइजेस वही रहने वाली हैं। इंडिया जो अब यहाँ पे अभ्यास करता है किसी भी कंट्री के साथ, उसका नाम मोस्टली यहाँ पर वही रहता है। इसके अलावा अगर आप लोग किसी पीसीएस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उस केस में भी आपको यहाँ पे बिल्कुल भी कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। उस केस में भी आप military exercises ये वाली देख सकते हैं, वहां पर काफी ज्यादा आपको लाभ मिल सकता है। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको ध्यान रखना है, जब भी हम military exercise की बात करते हैं आपको केवल दोस्तों दो चीजें ध्यान रखनी है। वैसे तो केवल एक ही चीज ध्यान रखनी होती है, लेकिन कुछ कुछ केसेस में मैं आपको दूसरी चीज भी याद करने को बोलूंगा। नंबर वन पे आपको ध्यान रखना है कि कौन सी कंट्री के साथ हो रही है और उसकी टाइप क्या है, ठीक है ना। ये दोनों की दोनों चीजें आपको ध्यान रखनी है। टाइप का मतलब कि क्या ये वाली जो एक्सरसाइज है ये कोई समुद्री एक्सरसाइज है या फिर ये कोई हवाई एक्सरसाइज है या फिर ये कोई जमीन पे होने वाली एक्सरसाइज है। यानी कि सिंपल सी भाषा में बात करें तो क्या इसको आर्मी कंडक्ट कर रही है, क्या इसको जो है नेवी कंडक्ट कर रही है, या फिर क्या इसको एयरफोर्स के द्वारा कंडक्ट करवाया जा रहा है। ये तीनों की तीनों चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। तो एक तो आपको कंट्री मालूम होनी चाहिए सर, दूसरी चीज आपको मालूम होनी चाहिए इसकी टाइप। नंबर टू पे किसी किसी केस में बोलूंगा कि यहां पर इसकी जो लोकेशन है उसका भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। अगर आपको लोकेशन बहुत ही कम चांसेस है कि उसको पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी अगर कहीं पूछा जा रहा है please do not take that lightly, उसको भी आपको यहां पे एक तरीके से देखना पड़ सकता है, कहीं ना कहीं उसका सवाल पूछा जा सकता है। तो चलिए दोस्तों इसी पर्टिकुलर, अ, अब इवेंट पे स्टार्ट करते हैं इस पर्टिकुलर क्लास को। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा मुझसे कहीं भी जुड़ना चाहते हैं तो ये वाला मेरा हैंडल है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा Unacademy का जो स्पेशल प्राइस वीक है दोस्तों, इसको वापस लाया गया है स्पेशल डिमांड के चलते। कई सारे बच्चे जो कि अपनी तैयारी को प्लान करना चाहते थे वो फाइनली अपनी तैयारी को अब प्लान कर पा रहे हैं because Unacademy ने प्राइजेस को बहुत ही बड़े लेवल पे रिड्यूस कर दिया है। साथ ही में आपको मालूम होगा रिजल्ट आ चुका है। कई सारे बच्चे ये सोचते थे कि हम UPSC की तैयारी करेंगे, लेकिन मन में एक थोड़ा भय था, थोड़ा डर था, तो आपको यहाँ पर वो वाला भय निकालना होगा। आपने देखा होगा कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि वर्किंग प्रोफेशनल्स थे, लेकिन साथ ही में उन्होंने यहाँ पर UPSC की तैयारी करी है और इसको प्रॉपरली क्लियर भी किया है। और कई सारे बच्चे यहाँ पर ये भी हैं कि डरते थे कि हमारी दसवीं दसवीं में नंबर इतने आए थे या फिर ग्रेजुएशन में नंबर इतने थे, क्या हम UPSC कर पाएंगे। तो वैसे कई सारे उदाहरण आपके सामने कई बार आपको देखने को मिले होंगे। इसीलिए बोल रहा हूं कि this is the perfect time for you, because यहां पर सोने पे सुहागा आपको मिल रहा है। You are getting this special price जिसमें कि आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। ऑल्सो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं, मेरी पर्सनल गाइडेंस व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ऐड किया जाएगा और 20 बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये कुछ बेनिफिट्स हैं जो कि आपको मिलने वाले हैं अगर आप लोग प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करते हैं तो। इसके अलावा दोस्तों UPSC का जो CSE का कॉम्बैट होता है, इसमें थोड़ा सा बदलाव किया जा रहा है। पहला कॉम्बैट होगा UPSC CSE का Unacademy प्लेटफॉर्म के ऊपर, जिसमें कि अब लोग हम लोग सब्जेक्ट वाइज जाने वाले हैं। अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, सब सब तरह के क्वेश्चंस एक सिंगल कॉम्बैट में पेश करवा रहे थे, लेकिन अब मान लीजिए हम यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज जा रहे हैं, तो फॉर एग्जांपल आपका ज्योग्राफी काफी स्ट्रांग है, तो आपका यहाँ पे अच्छा रैंक आने के जो चांसेस हैं वो काफी बढ़ जाते हैं, राइट। इसमें 50 क्वेश्चंस होने वाले हैं, जिसमें से 10 सवाल मेरे द्वारा बनाए गए हैं और ये आपको 60 मिनट्स मिलने वाले हैं इस पर्टिकुलर कॉम्बैट को टेस्ट करने के लिए। इसमें आपको एनरोल करने के लिए यूज करना होगा मेरा ये वाला कोड ANIUPSC, जिसमें कि आपको कई सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं अगर आपके कुछ टॉप रैंक्स आते हैं तो। मैं यहाँ पे अपेक्षा करता हूं कि जो भी बच्चे मेरी Special Classes में आते हैं उनके यहाँ पे टॉप रैंक्स आए, सो that उनको भी मैं आगे जाके गाइड कर पाऊं, राइट। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट कर देते हैं आज की कहानी को। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है दोस्तों, match the following bilateral military exercises, Sampriti, Vajra Prahar, Maitri and Mitra Shakti. एक सबसे आसान एक्सरसाइज यहाँ पे आती है वज्र प्रहार की, इसके बारे में आपको दो बातें याद करने को बोलूंगा। अगर इसके अलावा आप देखें ऑप्शन नंबर टू का डी है, तो ऑप्शन नंबर टू का डी यहां पर है, ऑप्शन नंबर टू का डी यहां पर है, ये गलत है और ये गलत है दोस्तों। इसके अलावा आपको बता दूं जो संप्रीति है ये बेसिकली इंडिया और बांग्लादेश के बीच में होती है, जो मैत्री है ये इंडिया और थाईलैंड के बीच में होती है, और जो मित्र शक्ति है ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में होती है। हेंस आपका सही जवाब बन जाता है ऑप्शन नंबर ए, वन का बी, टू का डी, थ्री का ए एंड फोर का सी। ये देखिए अब आपको याद क्या करना है दोस्तों, आपको याद केवल इतनी सी ही चीज करनी है कि संप्रीति जो है ये बांग्लादेश है, वज्र प्रहार जो है ये यूएसए है, मैत्री जो है ये थाईलैंड है, मित्र शक्ति जो है ये श्रीलंका है। इसके अलावा आपको याद क्या करना है ये देख लीजिए आपके सामने है, वज्र प्रहार के बारे में दो बातें याद करने को बोलूंगा। ये बेसिकली स्पेशल फोर्सेस जो हमारी दोनों कंट्रीज की हैं उनके बीच में इसको कंडक्ट करवाया जाता है और इसका जो एरिया ऑफ ऑपरेशन है कहां पर ये देखने को मिलता है, ये आपको देखने को मिलता है बकलो, हिमाचल प्रदेश में। बकलो का जो कैंटोनमेंट एरिया है जो कि हिमाचल में आपको देखने को मिलता है, वहां पर ये वाली एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई थी मार्च 2021 की ये पर्टिकुलर बात है। इसके अलावा बाकी एक्सरसाइज के बारे में आपको कुछ भी जानकारी याद करने की आवश्यकता नहीं है। इसको प्लीज ध्यान रखिए, रिक्वेस्ट है मेरी, स्पेशल फोर्सेस और ये वाला जो बकलो का कैंटोनमेंट है इसको लेकर सवाल पूछा जा सकता है। Question number 2, consider the following statements regarding the domestic military exercises. अक्सर बच्चे इस चीज को इग्नोर कर देते हैं। कई सारी ऐसे सैन्य अभ्यास होते हैं जो कि हमारी सेनाएं बेसिकली घरेलू तौर पर ही कंडक्ट करती हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कंडक्ट नहीं करती हैं, किसी और देश की सेना के साथ उसको कंडक्ट नहीं किया जाता है। तो यहां पर डोमेस्टिक एक्सरसाइजेस होती हैं। Gandiv Vijay exercise is a military exercise of South Western Command Chetak Corps performed in the Mahajan field firing ranges of the Rajasthan. Paschim Lehar is a maritime exercise conducted in the west coast. Vayu Shakti exercise demonstrates the IAF's ability to strike targets on the ground such as the enemy convoys and the tanks, radar stations, railway yards, वगैरह वगैरह। Gagan Shakti is a maritime exercise conducted in the southern coast to demonstrate the navy capabilities. I think काफी सिंपल सवाल बनाया गया है, एलिमिनेशन से बड़ी आसानी से आप लोग कर सकते थे। ये देखिए, अगर आप थोड़ा सा भी कॉमन सेंस लगाएंगे सर, तो गगन शक्ति एक ऐसी एक्सरसाइज है जो कि मैरिटाइम एक्सरसाइज नहीं हो सकती है। गगन शक्ति का नाम क्या होगा? गगन शक्ति बेसिकली एक इंडियन एयरफोर्स की ही एक्सरसाइज है। इसका मतलब यही आपका सही जवाब है, क्योंकि आपसे पूछा गया है इनकरेक्ट, ये आपका हो जाएगा फॉल्स स्टेटमेंट। सही बात है। वायु शक्ति बेसिकली इंडियन एयरफोर्स की एक्सरसाइज है। पश्चिम लहर, जैसा कि आप देखते हैं लहर है, तो यहां पर ये आपकी मैरिटाइम एक्सरसाइज है, और गंदीव विजय एक्सरसाइज ये आपकी military exercise है जो कि साउथ वेस्टर्न कमांड के द्वारा कंडक्ट करवाई जाती है। ये देख लीजिए दोस्तों, गंदीव विजय के बारे में, पश्चिम लहर के बारे में, वायु शक्ति के बारे में, और गगन शक्ति जो है ये भी आईएएफ की एयर पावर को डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए कंडक्ट करवाई जाती है। एक और एक्सरसाइज याद करने को बोलूंगा, that is Vijay Prahar. Vijay Prahar basically military exercise है आर्मी के साउथ वेस्टर्न कमांड की, to fine tune the army's joint manship with Indian air force near Suratgarh in Rajasthan. याद क्या करना है, बस इतना याद करना है, विजय प्रहार आर्मी की एक्सरसाइज है, दैट्स ऑल। इसके अलावा कुछ भी और याद करने की आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने है। Consider the following statements about the bilateral exercise and choose the correct one. Second edition of India-Uzbekistan joint military exercise Dustlik 2 was held in Ranikhet, Uttarakhand. ये वाली कहानी आपकी बिल्कुल सही बात है। इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में होने वाली एक्सरसाइज का नाम डस्टलिक है, बिल्कुल सही बात है। आगे जाके और भी जो हम सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ कंडक्ट करते हैं एक्सरसाइजेज, उनके बारे में आपको जानकारी दूंगा। युद्ध अभ्यास की बात करें, Yudh Abhyas is a joint military exercise between India and the USA. It started in 2001, 2002 and the 2021 edition took place in the Mahajan Field Firing Range of Rajasthan. दोस्तों ऑप्शन नंबर 2 भी यहाँ पे बिल्कुल सही है कि युद्ध अभ्यास जो है ये बेसिकली इंडिया और यूएसए के बीच में कंडक्ट करवाए जाने वाला आपका एक्सरसाइज है।
इंडिया और यूएस के बीच में और भी कई सारी एक्सरसाइजेस होती हैं। अभी अभी हम लोग देखकर आए थे वज्र प्रहार, देन वी हैव युद्ध अभ्यास, उसके बाद और भी हैं, रेड फ्लैग के नाम से आती है, और भी हैं, आपको आगे जाके बताऊंगा, राइट। वन एंड टू दोनों आपके ट्रू हैं। Fourteenth edition of nomadic elephant between India and Sri Lanka, चलो जी ये हो गया गलत, बिकॉज जो नोमैडिक एलिफेंट आपकी एक्सरसाइज है ये होती है सर इंडिया और मंगोलिया के बीच में, not between India and Sri Lanka. Hence आपका ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे हो जाएगा गलत एंड इसीलिए आपका सही जवाब बन जाएगा option number A, one and two only. आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली बात बिल्कुल सही है, ये वाली बात बिल्कुल सही है। Fourteenth edition took place in between India and Mongolia, हुआ वहीं पे था बकलो का कैंटोनमेंट जो कि हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है। कॉमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे बकलो कैंटोनमेंट कौन सी डिस्ट्रिक्ट में आता है, इसका जवाब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। अगला सवाल question number four, Consider the following statements regarding Samudra Shakti. Choose the correct one. Samudra Shakti is a maritime exercise held between India and Indonesia. It was conducted on the Sunda Strait of Indonesia. Indigenously designed and built multi-role guided missile, stealth frigate and anti-submarine corvette Navy ships Shivalik and Kadmatt participated in it. दोस्तों आपको बताना है सही जवाब क्या है। तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स यहाँ पे बिल्कुल सही हैं। वन, टू एंड थ्री आपका सही जवाब है। समुद्र शक्ति एक मैरिटाइम एक्सरसाइज है इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में, ठीक है। इसकी आपको लोकेशन भी ध्यान रखनी होगी कि ये वाली जो एक्सरसाइज है ये सुंडा स्ट्रेट ऑफ इंडोनेशिया के बीच में हुई थी। Option number three, do not remember this, ठीक है, इसको बोल रहा हूं डी एन आर, इसको याद करने की आवश्यकता नहीं है। कौन सी शिप ने हिस्सा लिया था ये सब चीजें आपसे नहीं पूछी जाती हैं, बट हाँ फिलहाल के लिए बता दूं कि ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब बन जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ भी आपको अलग से याद नहीं करना, एक चीज याद करने को बोलूंगा, गरुड़ शक्ति एक military exercise है बिटवीन इंडिया एंड इंडोनेशिया और समुद्र शक्ति आपकी एक तरह की मैरिटाइम एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड इंडोनेशिया। बस ये दो चीजों को ध्यान रखिएगा, इसको लेकर सवाल पूछा जा सकता है। समझ आ गई बात? क्वेश्चन नंबर आपका ये वाला ऑप्शन नंबर डी सही जवाब बन जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने पेश करने वाले हैं, ये देखिए। Consider the following statements and select the incorrect one. Fifth edition of Shakti exercise between India and France took place in Rajasthan. Second edition of Dharma Guardian between India and Japan took place in C I J W School, जो, जो कि लोकेटेड है वेरेंगटे मिजोरम के अंदर। Fifteenth edition of India Nepal joint military exercise Surya Kiran took place at Pithoragarh in Uttarakhand. दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पहले UPSC में पूछा जा चुका है। Hand in hand exercise between India and Bhutan took place in Umroi, Meghalaya. काफी आसान तरीके से सवाल बनाया गया है, यही आपका यहाँ पे जो है इनकरेक्ट माना जाएगा। This is the false statement और यही आपका सही जवाब है, क्योंकि दोस्तों hand in hand exercise I think हर किसी को मालूम है कि इंडिया और चाइना के बीच में कंडक्ट करवाई जाती है और ये काफी लंबे टाइम से कंडक्ट नहीं करवाई गई है बिकॉज सीमा पे चल रहा है गतिरोध, जिसकी वजह से दोनों हमारी जो सेनाएं हैं वो आपस में किसी प्रकार का अभ्यास नहीं करेंगी। Option number A, B and C यहाँ पे बिल्कुल सही है, लेकिन इसी टाइम पे मैं आपको बताना चाहता हूं कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। देखिए फ्रांस और इंडिया के बीच में होने वाली एक्सरसाइज एक तो आपको याद होनी चाहिए शक्ति एक्सरसाइज। आगे जाके आपको बताऊंगा कि इनके बीच में एक और एक्सरसाइज होती है जिसका नाम आपको यहां पर ऑलरेडी बता देता हूं वैसे, जिसका नाम है वरुणा। ठीक है, तो वरुणा इज अ एक्सरसाइज जो कि इंडिया और फ्रांस की नेवीज के बीच में होती है, जो हमारी नौसेना होती है उन दोनों के बीच में कंडक्ट करवाई जाती है। उसके बाद धर्मा गार्डियन जो है ये इंडिया और जापान के बीच में होती है, बिल्कुल सही बात है। इसके अलावा इंडिया और जापान के बीच में होने वाली एक और एक्सरसाइज है जिसका नाम है सर जिमेक्स, ये भी आपको ध्यान रखनी है। जिमेक्स भी इंडिया और जापान के बीच में होती है, काफी आसान है। ये देखिए जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज, काफी आसान तरीके से इसको याद कर सकते हैं। इंडिया और नेपाल के बीच में होने वाली सूर्य किरण है, काफी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और हैंड इन हैंड आपकी होती है इंडिया और चाइना के बीच में, not between India and Bhutan. यही वाली बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। Answer is the correct, correct answer इसका डी ऑप्शन है। अगला सवाल आपके सामने है match the following bilateral exercises. ये देखिए सिम्बेक्स की बात कर रहे हैं, कॉर्पैट की बात कर रहे हैं, अल नगा थ्री की बात कर रहे हैं, एक्यूवेरिन की बात कर रहे हैं। कॉर्पैट को लेके कुछ बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं बिकॉज कॉर्पैट की जो एक्सरसाइजेज है ये बेसिकली इंडिया एक से ज्यादा देशों के साथ भी कंडक्ट करवाता है। दोस्तों जो कॉर्पैट की एक्सरसाइज है ये basically stands for coordinated patrol, इसीलिए ये एक से ज्यादा देशों के साथ भी कंडक्ट करवाई जाती है। लेकिन अगर आप इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को देखेंगे तो यहां पर हमने केवल एक ही देश डाला है जिसके साथ इंडिया कॉर्पैट एक्सरसाइज कर रहा है। सिम्बेक्स काफी आसान है, जैसा हमने बताया आपको जिमेक्स है। ये देखिए Singapore India maritime bilateral exercise, ये आपका हो गया सिंगापुर, ठीक है। अल नगा काफी आसान है जो कि आपका आता है इंडिया और ओमान के साथ। एक्यूवेरिन जो है ये थोड़ा आपको ध्यान रखना होगा, ये इंडिया और मालदीव्स है। और जो कॉर्पैट है ये इंडिया और थाईलैंड है। इसके अलावा इंडिया दोस्तों कॉर्पैट इंडोनेशिया के साथ भी करता है, ठीक है। कभी भी एग्जामिनर आपको इस तरीके से कंफ्यूज नहीं करेगा कि आपको जो है एक से ज्यादा कंट्री आपको मैच द फॉलोइंग में दिया जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। एक्यूवेरिन मालदीव्स है, सिम्बेक्स सिंगापुर है, अल नगा ओमान है और आपका कॉर्पैट थाईलैंड के साथ जुड़ा हुआ है। हेंस आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी जानकारियां भी यहाँ पे दी हुई हैं लेकिन वो उतनी रेलिवेंट हमारे लिए नहीं है, ठीक है। सिम्बेक्स थोड़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये हाल ही में कंक्लूड करी गई थी, सेकंड से लेके फोर सितंबर 2021 को ये कंक्लूड करवाई गई थी, अभी जस्ट इसी महीने की शुरुआत की बात है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है। Consider the following statements regarding the Zapad exercise and choose the correct one. It is a multinational naval exercise held in Russia. अभी रिसेंटली न्यूज में थी, इसकी कवरेज काफी ज्यादा वायरल भी हुई थी, जो कि यहाँ पर आपने देखा होगा कई सारे न्यूज चैनल्स इसको कवर भी करवाया था, ठीक है। India, Pakistan and China and dozen countries from Eurasia participated in it.
साउथ एशिया से भी पार्टिसिपेशन हुई थी। The exercise aims to boost anti-terror cooperation and enhance the strategic ties among the participating nations. दोस्तों ये काफी आसान तरीके से सवाल बनाया गया है। अगर आप देखेंगे ये नेवल एक्सरसाइज नहीं है, ये बेसिकली आर्मीज की एक्सरसाइज थी जो कि रशिया में कंडक्ट करवाई गई थी। पिछले साल भी इस तरह की एक्सरसाइज सुर्खियों में थी, उसका नाम क्या था सर? उसका नाम था कवकज, ठीक है, अगर आपको ध्यान होगा उसका नाम था कवकज। और इस बार की जो एक्सरसाइज है इसका नाम है Zapad. Option number two and option number three यहाँ पे बिल्कुल सही है, वन आपका गलत है जिसकी वजह से ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब बन जाएगा। ये देखिए Zapad is a multinational military exercise held in Russia. इसमें इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, उसके बाद कई सारी यूरेशियन कंट्रीज, कई सारी साउथ एशियन कंट्रीज भी हिस्सा लेती हैं। और इस एक्सरसाइज का जो मेन मकसद है वो यही है to boost the anti terror cooperation and enhance military and strategic ties among the participating nations. Question number eight आपके सामने पेश कर रहे हैं, from the following statements regarding exercises select the correct ones. Fifth edition of India Kazakhstan joint military exercise Kazind 21 was held at Pithoragarh, Rajasthan. Military exercise Indra was held between India and Russia in India. Khanjar 5 is a military exercise held between India and Kyrgyzstan. बहुत ही ध्यान से सुनना, काफी अच्छा सवाल बनाया गया है। अभी अभी बात करके आए थे आपके साथ, मैंने क्या बात करी थी, इंडिया की जो तीन सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ एक्सरसाइजेज हैं इसके बारे में जानकारी आपको देना चाहता हूं, ठीक है ना। उज्बेकिस्तान के साथ हमने बात कर ली, डस्टलिक के नाम से एक्सरसाइज है। कजाकिस्तान के साथ आपकी एक्सरसाइज ये रही जिसका नाम है कज इंद टू। खंजर फाइव आपकी एक्सरसाइज है किर्गिस्तान के साथ, जो कि अगेन मैं यहां पर लिख देता हूं, किर्गिस्तान के साथ आपकी एक्सरसाइज पड़ जाती है खंजर फाइव, यानी कि वन एंड थ्री बिल्कुल सही है। ये आपकी क्या है, ये military exercise है। ये आपकी क्या है, ये military exercise है। ऑप्शन नंबर टू दोस्तों यहाँ पे गलत है, बिकॉज जो इंदिरा एक्सरसाइज है, ठीक है, ये इंडिया और रशिया के बीच में तो होती है, लेकिन सर ये military exercise नहीं है, ये एक नेवल एक्सरसाइज है। मैंने आपको बताया था इंडिया और फ्रांस के बीच में होने वाली जो एक्सरसाइज है वो कौन सी है, वरुणा। इंडिया और रशिया के बीच में होने वाली जो एक्सरसाइज है वो कौन सी है, इंद्रा। दोनों थोड़ी सी सिमिलर हैं, लेकिन अगर आप माइथोलॉजिकली देखेंगे ये दोनों के दोनों जो माइथोलॉजिकल गॉड्स माने जाते हैं, इनमें यहां पर इन दोनों का संबंध पानी के साथ है। इसीलिए याद करना आसान है कि जो वरुणा है ये बेसिकली इंडिया और फ्रांस के बीच में है, और जो इंद्रा है ये इंडिया और रशिया के बीच में है। बेसिस दैट आपका जो सही जवाब बनेगा ये बनेगा option number C, one and three only. कुछ ना कुछ ट्रिक तो बनानी ही पड़ेगी, अदरवाइज इतने सारे फैक्ट्स हैं जिनको कि आप यहाँ पे याद नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पेश कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ।
Consider the following statements regarding the Malabar exercise and select the incorrect one. 2021 Malabar exercise is held between India, USA and Japan. चलिए यही आपका हो गया गलत और यही आपको आपका मिल गया है सही जवाब, क्योंकि ये है एक फॉल्स स्टेटमेंट। दोस्तों मालाबार की जो एक्सरसाइज थी इसकी कहानी है, काफी बड़ा इतिहास है इसका। एक्सरसाइज काफी साल पहले शुरू करी गई थी। शुरुआती तौर में इसमें बेसिकली इंडिया और यूएसए थे। धीरे धीरे इसमें जापान को परमानेंट मेंबर बना दिया गया था, जिसके बाद ये बायलेटरल से तब्दील हो गई ट्राइलेटरल में, और कभी कभार इसको बेसिकली ट्राइलेटरल से क्वाड्रिलेटरल एक्सरसाइज बनाने के लिए इसमें कभी कभार ऑस्ट्रेलिया को इन्वाइट कर दिया जाता है। 2020 का जो संस्करण हुआ था और 2021 का जो संस्करण हुआ था उन, उसमें इंडिया, यूएसए, जापान के साथ ऑस्ट्रेलिया को भी इनवाइट किया गया था, इसीलिए ये वाला आपका स्टेटमेंट हो जाएगा गलत और इसीलिए ये आपका सही जवाब है। इसमें मैं आपको बता दूं ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही है। First phase is conducted in the Philippine Sea, second phase will take place in the Northern Arabian Sea. इसके बाद इसमें दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो है हर साल होती है और ये ऑल्टरनेटिवली होती है, एक साल इंडियन ओशन में, एक साल पैसिफिक ओशन में। तो इंडो पैसिफिक की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज मानी जाती है और फायदा यही है कि इसमें हमारी जो नेवीज हैं वो बेसिकली एक दूसरे के साथ काम करना, एंटी सबमरीन वॉरफेयर ऑपरेशंस वगैरह वगैरह, इन सब चीज़ों की प्रैक्टिस यहाँ पे करते हैं ये लोग मिल करके। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। ये देखिए कि initially Malabar was a trilateral exercise between India, Japan and USA, लेकिन 2020 और 2021 में ऑस्ट्रेलिया ऑल्सो पार्टिसिपेटेड। आप यहाँ पे ये भी देख लीजिए कि जो इसका, इसकी थोड़ी और कहानी आपको बता दूं, यहाँ पर आई थिंक मेंशन्ड है। Yes, it started in 1992 between India and USA. In 2015 Japan joined and 2020 Australia also joined. लेकिन ऑस्ट्रेलिया की मेंबरशिप यहाँ पे परमानेंट नहीं हुई है, अभी यहाँ पे केवल कभी कभार ही ऑस्ट्रेलिया को इन्वाइट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने है, consider the following statements, choose the incorrect one. In 2021 Varuna maritime exercise held between India and France in Arabian Sea. Third time हमारे सामने आया है, अभी तक तो याद हो जाना चाहिए, बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है ये। IBSAMAR is a maritime exercise held between India, South Africa and Chile. अभी बात कर लेते हैं, पहले बाकी देख लेते हैं। SLINEX is a maritime exercise between India and Sri Lanka. बिल्कुल सही बात है सर, अभी हमने सिम्बेक्स और जिमेक्स देखा, उसी लाइंस पे आपका स्लीनेक्स है। ये देखिए, S L basically stands for Sri Lanka, I stands for India and N E X stands for naval exercise, यानी कि ऑप्शन नंबर सी भी आपका बिल्कुल ट्रू है sir. Milan is a multilateral naval exercise hosted by the Indian Navy in the Andaman Sea. ये बात भी बिल्कुल सही है। एक्चुअली ये इसका लोकेशन चेंज होता रहता है, कभी ये कहीं होती है कभी कहीं होती है, लेकिन मोस्टली हाँ अंडमान सी के आसपास के इलाके में ही होती है और ये इंडियन नेवी के द्वारा ही होस्ट करवाई जाती है। इसमें कई सारे देशों को इन्वाइट किया जाता है। पिछले बार की बात है 2020 मार्च के महीने की बात है कि हमने यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली 40 से भी ज़्यादा नेवीज को इन्वाइट किया था। हालांकि वो बात अलग है कि बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन यहाँ पर ये एक्सरसाइज को कंडक्ट नहीं करवाया गया था। तो ये वाली आपकी एक मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज है, इट इज अ बहुपक्षीय लेवल का अभ्यास है जो कि नौसेनाओं के द्वारा लिया जाता है।
तो तीन आपके ट्रू हैं, एक बच गया है जो कि फॉल्स है, जो कि आपका सही जवाब है। अब इब्सा मार क्या चीज है? अगर आपने सुना होगा एक संगठन है, ठीक है, इस संगठन को तैयार किया गया था इंडिया के द्वारा, जिसमें इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका के तीन कंट्रीज देखने को मिल जाते हैं। तो वहीं से प्रेरित होते हुए इब्सा मार मैरिटाइम एक्सरसाइज है between India, South Africa and Brazil, not Chile, बल्कि ब्राजील यहाँ पे तीसरा देश आता है। ये संगठन ज़्यादा फेमस नहीं है, ज़्यादा कामकाज भी इसके अंतर्गत नहीं होता है, ठीक है, ड्यू टू बिकॉज और भी कई सारे संगठन हैं जहां पर ये सारी की सारी कंट्रीज आपको देखने को मिल जाती हैं। बट हाँ, इसको शुरू करवाया गया था बिकॉज ये तीनों की तीनों कंट्रीज जो हैं ये एक तरीके से डेवलपिंग कंट्रीज के कैटेगरी में फॉल करती हैं, इसीलिए इब्सा जो आपका ऑर्गेनाइजेशन था इसको तैयार करवाया गया था। नेक्स्ट आपके सामने बात कर रहा हूं क्वेश्चन नंबर 11 की। Consider the following statements and select the incorrect ones. Very very important question. इसको ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है इस पर्टिकुलर लेक्चर का। यूके के साथ जो भी हमारे अभ्यास होते हैं उसको लेके सवाल पूछा गया है। दोस्तों, Indo UK naval exercise Konkan 2021 was recently held between INS Tabar and HMS Westminster in the English Channel. बात बिल्कुल सही है कि जो आपका कोंकण एक्सरसाइज है ये इंडिया और यूके के बीच में होता है। Indradhanush is an air force exercise between India and Russia. दोस्तों ये बात बिल्कुल गलत है कि ये यहां पर, सॉरी, इंद्रधनुष जो है ये आपकी इंडिया और यूके के बीच में होती है और इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत हो गया। Ajay Warrior is a joint military exercise between India and Uzbekistan, ये भी गलत हो गया बिकॉज ये वाली भी आपकी इंडिया और यूके के बीच में ही होती है। तो हेंस ये तीनों की तीनों एक्सरसाइजेज, फिर भले वो कोंकण 2021 हो, उसके बाद इंद्रधनुष की एक्सरसाइज हो, फिर उसके बाद भले वो अजय वॉरियर की एक्सरसाइज हो, तीनों की तीनों एक्सरसाइजेज दोस्तों यहाँ पर इंडिया और यूके के बीच में ही होती हैं। सेकंड और थर्ड आपका बिल्कुल फॉल्स है, जिसकी वजह से ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। ध्यान रहिएगा कि यहां पर आपसे इनकरेक्ट पूछा गया है। ये देखिए, Konkan exercise is a naval exercise, ठीक है, Indradhanush exercise is an air force की एक्सरसाइज, और अजया वॉरियर की जो एक्सरसाइज है ये देख लीजिए, ये एक military exercise है। तो इंडिया और यूके का जो रक्षा को लेकर संबंध है वो काफी बेहतर है और ये तीनों के तीनों एक्सरसाइजेज आपकी रेगुलरली कंडक्ट करवाई जाती हैं। अगला सवाल आपके सामने है, Consider the following statements regarding Cobra Gold and choose the correct ones. It is the largest Asia Pacific military exercise held every year. दोस्तों ये बात बिल्कुल सही है। अगर आपको याद करवाऊं, एक और यहाँ पर military नेवल एक्सरसाइज है जो कि काफी बड़े लेवल पर होती है, जिसका नाम है रिम पैक, ठीक है। तो ये जो रिम पैक है इसमें काफी सारी जो पैसिफिक रिम की कंट्रीज हैं वो यहाँ पे हिस्सा लेती हैं। आई थिंक एक बॉलीवुड मूवी भी है जो कि इस पे बनाई गई है, सॉरी हॉलीवुड मूवी है जो कि इस पर बनाई गई है। और एशिया पैसिफिक में होने वाली जो military exercise है जो कि काफी बड़ी मानी जाती है उसका नाम है कोबरा गोल्ड। इसको वैसे तो होस्ट करने वाली दो कंट्रीज हैं, यूएसए एंड थाईलैंड, लेकिन ये अक्सर कई सारी और कंट्रीज को भी इनवाइट करती रहती हैं। 2020 का जो संस्करण था इसके यहाँ पे होस्ट थाईलैंड थे, बिल्कुल सही बात है। इंडिया को यहाँ पर ऑब्जर्वर प्लस कंट्री का स्टेटस दिया गया है because of its increasing regional operability, ये बात भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब बन जाएगा। ये देखिए, Cobra Gold is the largest Asia Pacific military exercise held every year. First Cobra Gold exercise held in 1982। Exercise is between Thailand and USA with allied and partner nations. और यहाँ पे 2020 में यूएसए हुआ, थाईलैंड हुआ, सिंगापुर हुआ, साउथ कोरिया हुआ, इंडोनेशिया, जापान, मलेशिया, इन सभी को भी इन्वाइट किया गया था और इंडिया को यहाँ पे ऑब्जर्वर स्टेटस के रूप में रखा गया है। दोस्तों ये सारी की सारी चीजें हैं जो कि आपको यहाँ पर ध्यान देनी है with respect to Cobra Gold exercise. काफी सारी एक्सरसाइज मैंने आपका कवर करी है, कुछ कुछ आई थिंक बच गई हैं, बट आई थिंक स्टिल काफी सारी डिटेल में हमने इन एक्सरसाइजेस को यहाँ पर कवर अप करवा लिया है। आई होप आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताइएगा। जाने से पहले आपको फिर से एक बार याद करवा दूं, अगर आप लोग Unacademy के माध्यम से अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं दोस्तों ध्यान रखिएगा, Unacademy बेसिकली आपके लिए एक जर्नी भी तैयार करता है, आपकी जर्नी को प्लान आउट भी करता है कि आपको किस तरीके से आगे बढ़ना है। 2022 के लिए एक साल की जर्नी, 23 के लिए दो साल की जर्नी, और साथ ही में ये सारे के सारे बैचेस हैं जो कि आपके लिए शुरू किए जाए हैं। 2022 के लिए एक साल का बैच और 2023 के लिए आपका दो साल का बैच। अब तो आपको मालूम पड़ गया होगा कि Unacademy के कई सारे टॉपर्स हैं जो कि आपको UPSC की फाइनल लिस्ट में देखने को मिलते हैं, और ये आपके लिए वो वाला बैच है जो कि अगर आप लोग मेंस की तैयारी कर रहे हैं तब भी आप इसका हिस्सा बन सकते हैं। मेरे द्वारा आपको ये वाली ऑफरिंग्स मिलने वाली हैं। इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.